Hello my dear students, welcome back to your maths class grade 2. So students, as you know, currently we are doing chapter number 6 money. So today we are going to begin with explanation part 2 of chapter number 6. आज हम explanation part 2 करेंगे। So students, explanation part 2 में हम सीखेंगे कन्वर्जन ऑफ मनी। मनी को कैसे कन्वर्ट करते हैं। आपको पता है ना, मनी रुपीस में भी आती है एंड पैसे में भी आती है। तो आज हम मनी को कैसे कन्वर्ट करते हैं वो सीखेंगे। ओके, सो आज हमारा टॉपिक है कन्वर्जन ऑफ मनी। आज का topic conversion of money. So money को हम दो वेज में कन्वर्ट कर सकते हैं। ओके, पहला वे है कन्वर्जन ऑफ रुपीस टू पैसे। सो फर्स्ट वे में हम रुपीस को पैसे में कन्वर्ट कर सकते हैं। ओके, एंड सेकेंड वे में पैसे को हम रुपीस में कन्वर्ट कर सकते हैं। फर्स्ट वे कौन सा है? कन्वर्जन ऑफ रुपीस टू पैसे। सेकेंड वे है कन्वर्जन ऑफ पैसे to rupees. Okay, two ways होते हैं मनी को कन्वर्ट करने के लिए। सो, पहले हम करेंगे पहला वे। पहला वे कौन सा है? कन्वर्जन ऑफ रुपीस टू पैसे। स्टूडेंट्स, ये वाला मेथड स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ। Okay, so students, one rupee में हंड्रेड पैसे होते हैं। आपको ये बात हमेशा रिमेम्बर रखनी है। ओके, नाउ हमारा पहला टॉपिक है कन्वर्जन ऑफ मनी में कन्वर्जन ऑफ रुपीस टू पैसे। सो, इस टॉपिक में हम सीखेंगे कि रुपीस को पैसे में कैसे कन्वर्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, आपको अगेन याद रखना है, वन रुपी मीन्स हंड्रेड पैसे। ओके, सो अभी यहाँ क्या लिखा हुआ है? टू कन्वर्ट रुपीस टू पैसे we write two zeros to the right of the given rupees. हम जब भी रुपीस को पैसे में कन्वर्ट करेंगे ना, हम क्या करेंगे, जो हमारा नंबर होगा ना, जो हमारे रुपीस होंगे ना, उसके पीछे हम राइट साइड दो जीरोस लगा देंगे। ये हम क्लियरली एक एग्जाम्पल से समझते हैं। ओके, एग्जाम्पल वन देखो क्या है, रुपीस सेवनटीन। आपको याद है ना रुपीस की सिंबल कौन सी होती है, राइट? एंड पैसे के लिए हम पी लिखते हैं, ये भी याद होगा। सो फर्स्ट एग्जाम्पल है रुपीस सेवनटीन। ये वाले रुपीस सेवनटीन को हमें पैसे में कन्वर्ट करना है। सो कैसे करेंगे, हम सेवनटीन के बाद दो जीरोस लगा देंगे। ओके, सो क्या बन जाएगा, सेवनटीन हंड्रेड पैसे। जब भी हम रुपीस को पैसे में कन्वर्ट करेंगे तब हम जो हमें रुपीस दी हुई है ना, जैसे यहाँ पे सेवनटीन दिया हुआ था, उसके पीछे दो जीरोस लगा देंगे। टू कन्वर्ट रुपीस टू पैसे we write two zeros to the right of the given rupees. Okay, अभी नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है एग्जाम्पल टू। एग्जाम्पल टू में क्या है, रुपीस नाइन पॉइंट फाइव जीरो। आपको पता है ना पॉइंट रुपीज और पैसे को अलग करने के लिए यूज होता है। तो यहाँ पे कितने रुपीज है, रुपीज नाइन पॉइंट फिफ्टी पैसे। ओके, सो नाइन पॉइंट फिफ्टी पैसे। रुपीज कितने हैं हमारे पास, नाइन रुपीज। पैसे कितने हैं, फिफ्टी पैसे। ओके, सो स्टूडेंट्स हम क्या कर रहे हैं, मनी को मीन्स रुपीस को पैसे में कन्वर्ट कर रहे हैं। ओके, अगर फिफ्टी पैसे तो पैसे ही है, सो हम उससे तो कन्वर्ट नहीं करेंगे। सो हम इस केस में सिर्फ नाइन रुपीस को पैसे में कन्वर्ट करेंगे। ओके, इस सम में हम नाइन रुपीस को ही कन्वर्ट करेंगे क्योंकि फिफ्टी पैसे तो पैसे ही है। सो नाइन रुपीस को अभी हम कन्वर्ट करेंगे। स्टूडेंट्स देखो, हमने सीखा था ना वन रुपी मीन्स हंड्रेड पैसे होता है। सो यहाँ पे है rupees nine, nine rupees means nine hundred पैसे होता है। अगर यहाँ पे ऐसे होता two rupees, two rupees means two hundred पैसे होता है, थ्री रुपीज़ होता तो थ्री हंड्रेड पैसे, फोर रुपीज़ होता तो फोर हंड्रेड पैसे। ओके, यहाँ पे क्या है rupees nine, nine rupees means nine hundred पैसे। ओके, अभी हम दूसरा मेथड भी यूज़ कर सकते हैं जो हमने आगे सीखा ना कि जब भी हम रुपीस को पैसे में कन्वर्ट करते हैं तब हमें रुपीस के पीछे दो ज़ीरोस लगाने होते हैं। देखो यहाँ पे रुपीस क्या नाइन, नाइन के पीछे हम दो ज़ीरोस ऐड कर देंगे तो वो नाइन हंड्रेड बन जाएगा। सो नाइन रुपीस क्या होता है, नाइन हंड्रेड पैसे। सो दो मेथड होते हैं, एक होता है वन रुपी हंड्रेड पैसे तो नाइन रुपी नाइन हंड्रेड पैसे, दूसरा डायरेक्ट हम नाइन रुपी में दो ज़ीरोस ऐड कर देंगे तो नाइन हंड्रेड पैसे बन जाएगा। आप दोनों में से जो मेथड आपको अच्छा लगे वो यूज़ कर सकते हो। ओके, सो अभी हमारे पास है नाइन हंड्रेड पैसे और आपको याद है ना ऊपर हमारे पास फिफ्टी पैसे और भी थे। सो नाइन हंड्रेड पैसे में हमें फिफ्टी पैसे और ऐड करने, सो नाइन हंड्रेड प्लस फिफ्टी होता है नाइन फिफ्टी पैसे। ओके, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कन्वर्जन ऑफ पैसे टू रुपीस। इससे पहले हमने सीखा कन्वर्जन ऑफ रुपीस टू पैसे, कि जब हमारे पास रुपीस हो तो उसको कैसे पैसे में कन्वर्ट करते हैं। अब हम सीख रहे हैं कन्वर्जन ऑफ पैसे टू रुपीस, जब हमारे पास पैसे हों तो हम उन्हें कैसे रुपीस में चेंज करें। ओके, यहाँ आपको ध्यान से देखना है क्या लिखा हुआ है, टू कन्वर्ट पैसे टू रुपीस। जब भी हम पैसे को रुपीस में कन्वर्ट करेंगे we count two digits from the right of the given पैसे। हमें क्या करना है, पैसे के राइट साइड से हमें दो डिजिट्स काउंट करनी है एंड उनके आगे डॉट लगा देना है। Okay, put a dot there. Example देखो, हमारे पास एग्जाम्पल वन में फोर हंड्रेड पैसे हैं। ओके, फोर हंड्रेड पैसे के राइट साइड चले जाओ, मतलब लास्ट डिजिट पे चले जाओ, जीरो है।
सो, दो नंबर्स काउंट करो, एक ज़ीरो दूसरा भी ज़ीरो, उसके आगे पॉइंट लगा दो। आंसर में देखो दोनों ज़ीरोस के आगे पॉइंट लगी हुई है ना। सो, कितने रुपीज़ है हमारे पास, हमने जब चेंज किए तो फोर रुपीज़, जब हमने पैसे को चेंज किया तो हमारा आंसर क्या आया, फोर रुपी। हमने कैसे किया, फोर हंड्रेड पैसे के हम राइट साइड चले गए, हमने दो नंबर्स काउंट किए तो दोनों ज़ीरो थे, वन टू ज़ीरो, पॉइंट आगे लगा दी। ओके नेक्स्ट देखो एट फिफ्टी पैसे, अभी एट फिफ्टी पैसे में हमें राइट साइड से दो नंबर्स काउंट करने। सो दो नंबर्स कौन से काउंट होंगे राइट साइड से, एक ज़ीरो एक फाइव। सो फाइव के आगे पॉइंट लगा देंगे। सो क्या बन जाएगा, रुपीस एट पॉइंट फाइव ज़ीरो पैसे। क्या किया हमने, जैसे फोर हंड्रेड था, पीछे से हमने दो डिजिट्स काउंट की, उनके आगे डॉट लगा दिया। ओके सो टू कन्वर्ट पैसे to rupees we count two digit from the right of the given पैसे and put the dot, dot लगा देंगे। सो रुपीज़ और पैसे को अलग करने के लिए डॉट आपको याद है ना, हम यूज़ करते हैं। सो, आज हमने सीखा कन्वर्जन ऑफ मनी में कन्वर्जन ऑफ रुपीज़ टू पैसे एंड कन्वर्जन ऑफ पैसे टू रुपीज़। आपको ये टॉपिक घर पे स्टडी करना है। So thank you and have a nice day.